So hello once again guys, back to back पतंग का वीडियो, मंजा का वीडियो सारा साल मेरे चैनल में आता रहता है और आते रहेगा। बहुत काम के बीच, बहुत ज़िम्मेदारी के बीच ये पैशन, ये शौक़ पकड़ के रखा हूँ। बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर चैनल है, बहुत सारे ऐसे नामी नामी ब्लॉगर थे जो ये पतंगबाजी से हट के कहीं गुम हो गए हैं। कोई तो माउंटेन क्लाइंबिंग का वीडियो कर रहा है और कोई तो बॉडी बिल्डिंग का भी वीडियो कर रहा है। पैशन कहीं ख़त्म हो गया है इन लोगों के, लेकिन कुछ बंदे हैं जो इस गेम को लेके पड़े हुए हैं, जिन लोगों के लिए ये सिर्फ पैशन नहीं है, ये बचपन का एक शौक़ है, एक खुशी है, ठीक है ना, जिससे पैसों का कोई मतलब नहीं है। जिस, जिन लोगों को पैसों के साथ मतलब है वो लोग अपना कंटेंट छोड़ के दूसरे कंटेंट में स्विच कर गए हैं। पतंगबाजी का अपडेट आपको नहीं मिलेगा उन लोगों के चैनल में। अभी कुछ दूसरा कंटेंट आपको मिलेगा, माउंटेन ट्रेकिंग का अपडेट मिलेगा, बॉडी बिल्डिंग सप्लीमेंट्स के ऊपर मिल जाएगा। उन लोगों का बस यही टारगेट है कि चैनल को जैसे भी हो चलाना है, लेकिन हम लोगों का ऐसा कोई बात नहीं है। पतंगबाजी नहीं होगा तो चैनल बंद पड़ा रहेगा तो भी अच्छा है, ठीक है ना। लेकिन जब होगा तो पतंगबाजी होगा, पतंग होगा, मंजा होगा, उसके ऊपर रिव्यू होगा, काइट फ्लाइंग के ऊपर सब अगर वीडियो है, चैनल है, तो उसको लेकर ही चैनल का सब कुछ होना चाहिए। तो आप लोग देख ही सकते हो, सीज़न हो या ना सीज़न हो, हम लोगों का तो कोलकाता में सीज़नल पतंगबाजी होता है, सारा साल पतंगबाजी नहीं होता है। मैक्सिमम साउथ कोलकाता एरिया में, नॉर्थ कलकत्ता में तो हर साल पतंगबाजी है, हर साल विश्वकर्मा पूजा है, हर, हर साल हर दिन संक्रांति है, हर हर दिन बसंत है, हर दिन लोहड़ी है, जो भी आप कहे, हर दिन सरस्वती पूजा है। पतंगबाजी का उन लोगों का एक जस्ट कुछ पॉइंट चाहिए बस, आदमी लोग निकल जाता है पतंगबाजी करने को। और हमारे साउथ कोलकाता में ये एक डेड गेम है। फिर भी हम लोगों के तरह कुछ बंदे हैं जो इस गेम को बचाए रखना चाहते हैं। ये हम लोगों का एक कोशिश है। इन कोशिश के आप लोगों के सपोर्ट चाहिए, आप लोगों का प्यार चाहिए तो मेरा चैनल ऐसा ही चलता रहेगा। काम के बीच मैं अभी थोड़ा बिज़ी रहता हूँ, एक हॉस्पिटल में ज्वाइन किया हुआ हूँ, काम का बहुत प्रेशर रहता है। आप लोग समझ ही सकते हो, इमरजेंसी सर्विस है, ठीक है ना। मेडिकल सर्विस में कैसा काम होता है, जो लोग बंदे लोग काम कर रहे हो, ट्रेनिंग हो, उन लोगों को पता है। तो बीच बीच में अभी छुट्टी है, ठीक है ना, गर्मियों का छुट्टी मिल गया है एक हफ्ता के लिए, इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ। तो 200 पीस अद्दी आया हुआ है जयपुर से, जहाँ से मेरा माल आता है। आप लोग को तो पता ही है कहाँ से आता है, वन एंड ओनली मेरा जहाँ से माल आता है, आप लोग देख ही सकते हो, ShonaKites Jaipur. Thank you Gaurav sir, as usual बहुत प्यारा प्यारा पतंग भेजा है आपने, आप लोग देख ही सकते हो। ये मेरा गिफ्ट में आया था, ये वाइट पतंग अद्दी पे आया हुआ है। ये शायद थोड़ा मजूली का साइज है, आप लोग देख ही सकते हो कितना बढ़िया बढ़िया अद्दी आया है, बहुत बढ़िया बढ़िया मेकर का। ये देखिए शंकर उस्ताद जो पौना बनाता है गोल फर्मे का, उसके ऊपर अद्दी आया है, शंकर का अद्दी है ये, देख लीजिए। ऐसा कलेक्शन आपको कहीं नहीं मिलेगा। कोलकाता में उस्मान, इरफान, कल्लू, इन लोगों का अद्दी आपको मिल जाएगा पंद्रह रुपए में। लेकिन ये जो अद्दी आपको मैं दिखा रहा हूँ ये सब बीस के ऊपर का अद्दी है, बीस से इसका स्टार्टिंग प्राइस है, ठीक है ना। शंकर नामी उस्ताद है जो लोग पौना बनाते हैं। शंकर कमान ठड्डा एकदम भारी होता है इसका, आप लोग देख ही सकते हो, डबल छिलाई वाला एकदम कमान ठड्डा, ठीक है ना। शंकर का अद्दी देखिए कितना बड़ा अद्दी है, गोल फर्मे में 200 पीस अद्दी आया हुआ है ऐसे। ये भी शंकर का है। और ये देखिए एक नायाब डिज़ाइन देखिए, क्या पेपर है ये बीच में मुझे पता नहीं। कमान ठड्डे का तो कोई जवाब ही नहीं, एकदम ऊपर में एकदम तिल्ली बना दिया है। अद्दी में इतना अच्छा काम आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है ना।
और कह दे रहा हूँ, ये सब नॉर्मल अद्दी नहीं है गाइस, ये थोड़ा कॉस्टली अद्दी है। आप लोग देख ही सकते हो, अजंता, प्योर अजंता पे है। अभी जो पतंग मिलना नामुमकिन हो रहा है, जो कागज़ मिलना नामुमकिन हो रहा है, उसके ऊपर है, इसलिए थोड़ा पतंग का कॉस्टिंग ज़्यादा है। शंकर का अद्दी है, देख ही सकते हो। आप लोगों को कोई नहीं दिखाएगा, शंकर का आपको पौनी मिलेगा, लेकिन शंकर का अद्दी आपको कोई नहीं दिखाएगा, ठीक है ना। बहुत ही शानदार पतंग है, देखते रहिए। ये देखिए, ये रहा नाजिम का अद्दी, ये देखिए नाजिम का अद्दी है, ठीक है ना। और फरमा देखिए, एकदम मस्त चाल वाला अद्दी है, नाजिम का अद्दी है, दौड़ने वाला पतंग है एकदम, लोचदार पतंग है एकदम, आवाज़ से ही पता चल रहा है। और कमान ठड्डा तो एक गर्मियों के सीज़न में कमाल ही कर देगा, ठीक है ना। नाजिम का अद्दी है। यहीं तो उस्मान कल्लू आपको मिल जाएगा, लेकिन नाजिम का अद्दी, शंकर का अद्दी ये मिलना मुश्किल है, ठीक है ना। ब्लैक के ऊपर देखिए कितना कितना शानदार आ रहा है, देखिए ब्लैक के ऊपर देखिए फिनिशिंग देखिए, काम देखिए। जो पतंग आपको दिखाया जा रहा है सब बीस बीस के ऊपर का पतंग है, ठीक है ना। और एग्जैक्ट क्या प्राइस है मेरे को पता नहीं, गौरव सर से तो इतना अच्छा रिलेशन हो गया है, मैं तो अभी तो प्राइस ही नहीं पूछता। जो भी गौरव सर भेजते हैं, इतना प्यार है, विश्वास है, ठीक है ना। मैं तो पेमेंट कर देता हूँ, वो गौरव सर जो अच्छा मेरे लिए समझते हैं वो भेज देते हैं, ठीक है ना। ShonaKites से इतना अच्छा संबंध हो गया है, ठीक है ना। जैसा दाम वैसा काम, ठीक है ना। आपको कम दाम में भी अच्छा काम मिल जाएगा, काम हमेशा आपको अच्छा मिलेगा। ऐसा कोई बात नहीं है जो काम कम दाम हो तो आपको ख़राब माल मिलेगा, कम दाम में भी आपको अच्छा ही काम मिलेगा। और जैसा आप महंगा यूज़ करोगे तो महंगा भी आपको वैसा ही लगेगा। ये देखिए अब्दुल का काइट मेकर, मुरादाबाद की पतंग है ये, इतना अच्छा शेप का पतंग है, खाली देखिए आप।
पीछे फिर से शंकर है। शंकर का पतंग का फरमाई कुछ अलग है। शंकर का पतंग का अद्दी में इतना अच्छा फिनिशिंग, अद्दी में इतना अच्छा फिनिशिंग, ये अगर थंबनेल में आ जाएगा तो अच्छा होगा। अद्दी में बहुत ही अच्छा फिनिशिंग आ रहा है, एकदम गोल फर्मा है। देखते रहिए गाइस। एक येलो पत्ता बीच में घुस गया था। इसके बाद कौन है? हसीम, हसीम मुरादाबाद। इसका भी पतंग अच्छा है। वाह क्या लोच है पतंग में, तिल्ली बना दिया एकदम तिल्ली। अरे वाह, काम ही कुछ अलग है। ये है हसीम, बहुत ही सुंदर शेप है। ये देखिए जाकी, जाकी का पतंग मुरादाबाद, थोड़ा गोल फर्मे के ऊपर है, देख लीजिए। देख रहे हैं, थोड़ा गोल के ऊपर है। अद्दी में उतना गोल फर्मा नहीं मिलता है, जो मिलता है कुछ नामी दामी मेकर का ही मिलता है। और एकदम जानदार कमानी है, भारी कमानी है और एकदम नया कमानी है, तो थोड़ा सीज़न करना पड़ेगा। पिछला जो अद्दी का बॉक्स आया था तो वो थोड़ा बैठा हुआ पतंग है, रेडी पतंग है, लेकिन ये थोड़ा अभी बन के आया है, नया पतंग है, थोड़ा इसमें टाइम लगेगा सीजन होने में।
ये किसका पतंग है अभी? हैदर का है शायद। बल्लू, ये बल्लू का है, नाम नहीं पता किसका है। ये फ़हीम का है, फ़हीम रॉकेट, शायद फ़हीम रॉकेट का ही है। बबलू पतंग मेकर। बहुत ही अच्छा कलेक्शन भेजा है इस बार सर ने अद्दी के ऊपर। अद्दी मिलना वहाँ पर बाहर में अद्दी मिलना बहुत ही टफ है, ठीक है ना। बाहर में अद्दी का शौक थोड़ा कम होता है, हमारे कोलकाता में अद्दी मिल जाता है लेकिन इतना अच्छा मेकर का आपको नहीं मिलेगा। उस्मान का, कल्लू का इतना तक आपको मिल जाएगा, लेकिन फ़हीम, शंकर ऐसा ऐसा बड़ा बड़ा मेकर, जाकी ऐसा मेकर आपको नहीं मिलेगा। ये सब फ़हीम का है शायद, फ़हीम रॉकेट का है। ये किसका है? हशीम, ये भी हशीम का है, खतीमा पे है शायद। हाँ, खतीमा पे है। ये कौन है? फरीद। क्या लिखा है गाइस बताना, मेरे को हिंदी ज़्यादा समझ में नहीं आता। कहाँ का है? मुरादाबाद एमबीडी, ठीक है ना। पता ना, अच्छा है, लोजदार है, खतीमा पे है, ठीक है ना। ये किसका है पता नहीं, ये कौन सा मेकर का है। कलर बड़ा बड़ा वाइब्रेंट है और साफ सुथरी पतंग है, ठीक है ना। ये भी उसी मेकर का है, मुरादाबाद। ये भी सेम ही है, थोड़ा ज़्यादा ही डाल दिया ये मेकर। और ये किसका है?
पता नहीं गाइस ये भी मुरादाबाद है, हनीफ हैदर। हनीफ हैदर, ये ही स्टैम्प पहले नहीं आ रहा था जो इसका ही ये मेकर है, हनीफ हनीफ हैदर। चील काट पे है एकदम। सो ये था गाइस वीडियो। एक अद्धी का स्टॉक का वीडियो था गाइस, ठीक है ना। पतंग का शेप देखिए खाली, एकदम स्पीड पतंग है एकदम, ठीक है ना। बैग पूरा खाली, बैग बढ़िया बैग है, हमेशा गौरव सर बढ़िया बैग ही प्रोवाइड करते हैं, ठीक है ना गाइस। और चैनल को सपोर्ट करते रहना, नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, कमेंट करना गाइस। और वीडियो आते रहेगा जब जब मंजा पतंग कुछ भी लाते रहूँगा तो वीडियो भी आप, आपको अपडेट मिलता रहेगा। ऐसे प्यार ऐसे सपोर्ट करते रहना, इस गेम को बहुत ऊंचाई तक लेके जाना है। हम लोगों का बचपन का गेम है, ठीक है ना। बहुत खुशी मिलती है, ठीक है, पतंगबाजी करके, पतंग के साथ रह के, मंजा, ये सब सारा दिन के बाद ना एक रिलैक्सेशन है, ठीक है ना। और कुछ लोग के लिए तो ये एक पैसा कमाने का ज़रिया था, तो जो लोग के लिए ये पैसा कमाने का ज़रिया है उन लोगों को तो पैसों से मतलब है। कभी भी कंटेंट स्विच कर जाते हैं, कभी भी अभी लौट आते हैं, तो कभी भी कुछ मेकर को, स्पेसिफिक मेकर को प्रमोट कर देते हैं और कुछ स्पेसिफिक मेकर को डाउन कर देते हैं। हम लोगों का तो सबके साथ अच्छा रिलेशन है। आप अच्छा काम करोगे आपके बारे में ही हम कहेंगे, आप छोटा मेकर हो उसके बारे में भी हम कहेंगे, आप बड़ा मेकर हो उसके बारे में। हम लोगों का कोई ऐसा बात नहीं है जो खाली एक ही मेकर को प्रमोशन करे, एक ही ब्रांड को प्रमोशन करे, ऐसा कोई हमारा बात नहीं है, ठीक है ना। जो भी अच्छा काम कर रहा है, जो भी मेहनत कर रहा है, उन लोगों को ऊपर लाना है, ठीक है ना। So thank you guys, support करते रहना। और thank you Gaurav sir, thank you ShonaKites, ऐसे हमारा शौक पूरा करते रहना, हमारे दिल को खुश करते रहना। This is Smritimoy Das signing off. Take care, good night, bye bye and see you guys.